Presented by Yakult. Yakult पाचन में सुधार और प्रतिरक्षा बढ़ाने में मदद करता है। प्रतिदिन Yakult का सेवन करें।
नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं The Lallantop Show. करनाल में किसान अब डट गए हैं, तो The Lallantop Show की बड़ी खबर में आज बात होगी किसान आंदोलन की। जानेंगे करनाल में क्या घट रहा है और गतिरोध को दूर करने के लिए क्या किया जा रहा है। साथ ही Antilia case में दर्ज NIA की chargesheet की बात भी होगी। हम जानेंगे कि बकौल NIA क्यों Sachin Vaze सिर्फ एक छोटी सी कड़ी है, टिप ऑफ आइसबर्ग है जो इस खेल की पकड़ में आ गई है। लेकिन पहले देखिए ये वीडियो।
देखिए, जब इलेक्शन फील्ड में हम लोग घूमते हैं तो बहुत अलग-अलग स्वरूपों में ज्ञान मिलता है। जैसे अभी मैं ये जो पांच दीदियां हैं, यहाँ पे एक बहुत बड़ा काम है स्कार्फ का, हमारे मित्र हैं, है ना, उनकी फैक्ट्री, वहाँ पे दीदी काम करती हैं सब। तो इनसे मैं बात कर रहा था, तो चूँकि अभी समय हो गया है सात बावन, तो ये दीदी लोग चूँकि हमें बात करनी थी, रोका गया तो लेट हो गई हैं। तो अब ये ऑटो रिक्शे से जाएंगी, ये ई रिक्शे से। तो हमको पता नहीं था कि ई रिक्शे का नाम, ई रिक्शे का नाम मयूरी होता है। तो मैंने इन दीदी से पूछा, अब आप कैसे जाओगे? बोले मयूरी से। तो हमको समझ में नहीं आया ये मयूरी क्या है। तो ये आज हमारे ज्ञान में श्री वृद्धि हुई है कि ई रिक्शा का नाम मयूरी होता है। कोई ब्रांड होगा, लेकिन अब वो लोक भाषा में आ गया है। तो ये पांच दीदी हैं, हमारे आग्रह से रुक गई हैं। यहाँ पे पैकिंग का काम करते हो आप लोग? पैकिंग का काम करते हैं। आपका नाम सुनीता, ये सुनीता दीदी हैं। आपका नाम पूनम है, ये बिमला दीदी हैं, ये अनीता दीदी हैं और ये राजवती दीदी हैं। पांच लोग हैं, इनसे बात करेंगे। अच्छा जी, तो आप कितने बजे आ जाते हो दीदी यहाँ काम करने?
जी साढ़े नौ बजे।
सब लोग साढ़े नौ बजे आ जाते हो? हाँ, क्या काम करते हो आप लोग यहाँ पे?
पैकिंग का।
आप भी पैकिंग करते हो?
हाँ जी, पैकिंग करते हैं जी।
अच्छा, जब मैं यहाँ पूछ रहा था सबसे तो हमको बताया गया कि आप लीडर हो इन सब की, हैं?
जी।
आप नेता हो इन सब लोगों की।
जी।
तो ऐसा आपको नेता क्यों बता रहे थे सब लोग?
<laughs> सबसे
हैं?
सबसे बड़ी हैं ये।
ये सबसे बड़ी हैं इसलिए, इसलिए आप लोगों की नेता हैं सबकी, हैं?
हाँ, बड़ी है।
ऐसी बात है?
जी।
अच्छा जी, बड़ी।
हाँ जी।
कितने वक्त से आप ये काम कर रही हैं दीदी?
हमें करीब तीन साल हो गए हैं।
तीन साल से ये काम कर रही हैं। कितनी उम्र है आपकी?
वो पैंतालीस साल है।
पैंतालीस साल है, तीन साल।
जी।
तो पहले क्या काम करती थी?
पहले तो हम एक्सपोर्ट के उसमें कंपनी में लगे हुए हैं, चंडी मंदिर पर।
चंडी मंदिर, वहाँ चंडीगढ़?
नहीं, नहीं, पिलखुए में ही।
अच्छा, पिलखुए में भी चंडी मंदिर है।
हाँ।
अच्छा, माफ करिएगा, वहाँ चंडीगढ़ में एक बहुत बड़ा कैंट एरिया है चंडी मंदिर। तो पहले क्या काम करती थी दीदी आप?
वो बच्चों के कपड़े सिले जाते हैं, एक्सपोर्ट का माल सिला जाता है।
स्पोर्ट का माल, हाँ?
धागे
धागे की कटाई कर।
वहाँ धागे की कटाई करती थी।
जी।
फिर शिफ्ट क्यों कर दिया, वहाँ से यहाँ क्यों आ गई? यहाँ पैसे ज़्यादा मिल रहे थे या वो फैक्ट्री, क्या हुआ?
नहीं, वहाँ बदली होती रहती है देखो।
बदली।
जी।
थोड़ा विस्तार से समझाओ, क्या सिस्टम होता है वहाँ पे?
वहाँ कपड़े से मतलब कपड़े बच्चों के कपड़े सिले जाते हैं। फिर उनके सिल के नीचे आते हैं। फिर उनके धागे कटते हैं जो सिलाई के रह जाते हैं।
कितना पैसा मिलता था दीदी वहाँ?
देखो उस टाइम पे तो हमारे है दो हज़ार रुपये।
इस रिपोर्ट को अगर आप पूरा देखना चाहते हैं तो आपको जाना होगा The Lallantop यूपी के चैनल पर। वहाँ सौरभ द्विवेदी पूछ रहे हैं क्या हाल है यूपी। अगर आप हमारी कवरेज से जुड़ना चाहते हैं तो हमें इस पते पर मेल भी भेज सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा और जगह मिल जाएगी जहां जाकर के आप टीम से मिल सकते हैं, इनपुट्स दे सकते हैं, इनपुट्स ले भी सकते हैं। ये इन सारी सूचनाओं के बाद अब चलते हैं दिन की सुर्खियों की तरफ। पहली सुर्खी आई पश्चिम बंगाल से। सूबे की भाजपा इकाई के उपाध्यक्ष अर्जुन सिंह के घर पर आज सुबह देसी बम दागे गए। बैरकपुर से सांसद अर्जुन सिंह का घर उत्तर 24 परगना के जगतदल में है। सुबह छह बजे के करीब जब बम दागे गए तब सिंह का परिवार घर पर था। सांसद का सुरक्षा अमला भी मौजूद था, लेकिन किसी के हताहत होने की खबर अभी तक नहीं मिली है। इंडिया टुडे की संवाददाता प्रेमा राजाराम ने जानकारी दी है कि बम सिंह के घर के गेट पर फटे। हमले के वक्त सिंह पश्चिम बंगाल में तीन सीटों पर होने वाले उपचुनाव के संबंध में नई दिल्ली आए हुए थे। पश्चिम बंगाल पुलिस ने आसपास की सीसीटीवी फुटेज खंगालना शुरू कर दिया है ताकि हमलावरों की पहचान हो सके और उनका मकसद मालूम किया जा सके। सूबे के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने हमले के बाद एक ट्वीट करके कहा कि पश्चिम बंगाल में बेलगाम हिंसा का दौर थम नहीं रहा है। दार्जिलिंग से सांसद राजू बिस्ता ने हमले की NIA से जांच कराने की मांग भी की है। दर्शक जानते हैं कि उपचुनाव में कोलकाता की भवानीपुर सीट से खुद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी लड़ रही हैं। अभी वो विधानसभा में नहीं है, उनके पास नवंबर तक का टाइम है। तीन सीटों के लिए 30 सितंबर को वोट डाले जाएंगे पश्चिम बंगाल में। भवानीपुर के अलावा जंगीपुर और शमशेरगंज में भी उपचुनाव होना है। 31 अगस्त को ही केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पश्चिम बंगाल सरकार को एक चिट्ठी लिखी थी और कहा था कि इकसठ भाजपा नेताओं की सुरक्षा बढ़ाई जाए। इस लिस्ट में अर्जुन सिंह का नाम भी था। दूसरी सुर्खी बनी है कैबिनेट के फैसलों से। अनिश्चित काल के लिए खिंचते जा रहे किसान आंदोलन और लगातार हो रहे किसान महापंचायतों के बीच केंद्र सरकार ने साल 2022-23 के बिक्री वर्ष के लिए रबी की फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ा दिया है। सादी भाषा में इस साल ठंड के मौसम में आप जो बुआई करेंगे उसकी उपज पर आपको पहले से ज्यादा एमएसपी मिलेगा। बढ़ोतरी इस प्रकार है। सरसों, सफेद सरसों और मसूर पर प्रति क्विंटल चार सौ रुपये ज्यादा मिलेंगे। चने पर प्रति क्विंटल एक सौ तीस रुपये की बढ़त हुई है। कुसुम पर प्रति क्विंटल एक सौ चौदह रुपये की बढ़त हुई है। गेहूं पर प्रति क्विंटल चालीस रुपये और जौ पर प्रति क्विंटल पैंतीस रुपये की बढ़त हुई है। इस बढ़ोतरी पर प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट किया, इसे बड़ा निर्णय बताया और कहा कि इससे अन्नदाता के लिए अधिकतम मूल्य सुनिश्चित सुनिश्चित होंगे। लेकिन इस बढ़ोतरी को लेकर एक दूसरी राय भी है। सामाजिक कार्यकर्ता और इन दिनों किसान आंदोलन में हिस्सा ले रहे योगेंद्र यादव ने एक ट्वीट करके इस बढ़ोतरी को किसानों के साथ एक क्रूर मजाक बताया है। उन्होंने एक टेबल भी शेयर किया और कहा कि ये गेहूं का एमएसपी सिर्फ दो दशमलव शून्य तीन फीसदी बढ़ा है, जो कि पिछले बारह वर्ष में सबसे कम है। वैसे तारीफ और आलोचना से परे इस बढ़त को देखने का एक दूसरा तरीका भी है। सरकार कहती रही है कि वो किसानों को गेहूं और चावल जैसी फसलों की जगह दलहन और तिलहन उगाने के लिए प्रेरित करना चाहती है। आज कैबिनेट ने जिस तरह एमएसपी बढ़ाया है उसमें साफ दिखता है कि सरकार ने तिलहन और दलहन को ज़्यादा प्रोत्साहन राशि देने की कोशिश की है। वैसे सरकार ने गन्ने का एफआरपी भी बढ़ाकर दो सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल किया है। इसी के साथ सरकार ने परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव पीएलआई योजना में टेक्सटाइल यानी कपड़े को भी शामिल कर लिया है। इसके लिए सरकार आने वाले पाँच सालों में दस हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ खर्च करेगी। आखिरी सुर्खी असम से है। आज यहाँ माजुली में दो नावों के बीच टक्कर हो गई, जिसके बाद दोनों नावें ब्रह्मपुत्र नदी में डूब गई। हादसे के वक्त दोनों नावों पर तकरीबन 120 लोग सवार थे। न्यूज़ वेबसाइट ईस्ट मोजो के मुताबिक 100 के करीब लोगों को अब तक बचा लिया गया है। राहत और बचाव के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जवानों को लगा दिया गया है और लापता लोगों की तलाश जारी है। यह हादसा निमाटी घाट के करीब हुआ। 9 सितंबर को मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा मौके पर जाने वाले हैं। ये थे सुर्खियां। अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर की तरफ। बड़ी खबर में सबसे पहले किसानों के प्रदर्शन की बात। हरियाणा के करनाल में किसानों का प्रदर्शन आज दूसरे दिन भी जारी रहा। मंगलवार के शो में हमने आपको बताया था कि अपनी मांगों को लेकर किसानों ने करनाल में महापंचायत की और उसके बाद मिनी सेक्रेटेरिएट को घेर लिया। बड़ी मांग यह है कि 28 अगस्त को जिन अधिकारियों ने किसानों पर लाठीचार्ज के आदेश दिए उन पर कार्रवाई हो। प्रशासन के साथ किसान नेताओं की एक दौर की बैठक भी कल हुई, लेकिन सरकार ने मांगे नहीं मानी तो किसानों ने करनाल में मिनी सचिवालय का घेराव किया। जैसे कि हमने आपको बताया ये कल तक की बात है, आज भी किसानों का घेराव जारी रहा। प्रशासन ने आज फिर किसान नेताओं से बातचीत के लिए उन्हें दावत दी, लेकिन कोई नतीजा निकल नहीं सका। किसान नेता कह रहे हैं कि जब तक मांगे नहीं मान ली जाती धरना जारी रहेगा। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत से बात की हमारे साथी प्रशांत मुखर्जी ने, जिनके साथ थे राशिद। सुनिए।
मिनी सेक्रेटेरिएट के बाहर किसानों का धरना दूसरे दिन जारी है। हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत मौजूद हैं। टिकैत जी, दूसरा दिन आप लोगों के प्रदर्शन का, क्या रणनीति है?
हाँ।
ऐसा लग रहा है, ऐसी खबरें आ रही हैं कि शायद सरकार मान ले एसडीएम के सस्पेंशन पर।
और मान लेगी, हम भी देख लेंगे कुछ भाई, सरकार मानने दो कुछ। सरकार तो मान ही नहीं रही, सरकार तो बहुत सख्त सरकार है यहाँ की, मान नहीं रही।
सरकार सख्त है, आपके रुख कैसे हैं सरकार के प्रति?
नहीं, हम तो नरम है, बिल्कुल बिल्कुल नरम आदमी बिल्कुल।
आप नरम है बिल्कुल, मगर ऐसा लग नहीं रहा है।
बिल्कुल।
जो मुजफ्फरनगर में आप लोगों ने आगाज किया, जो आपने एकता का नारा दिया मुजफ्फरनगर से, उस दंगे के इतिहास को पीछे छोड़ते हुए, और फिर दूसरा पड़ाव आपका अब करनाल में है।
हाँ।
आप लोग बंगाल भी गए थे जी, तो अभी क्या लब्बो लुबाब है, क्या आगे सोच रहे हैं, क्या तय किया?
आ गए थे बंगाल। पूरे देश भर में जाएंगे, पूरे देश भर में मीटिंगें करेंगे, वहाँ पे जोड़ेंगे और पूरे देश को एक सूत्र में बांधने का काम करेंगे। देश के नौजवान को, देश के व्यापारी को, देश का जो छोटा दुकानदार है उसको, देश के जो रेहड़ी पटड़ी पर लोग काम करते हैं उनको, क्योंकि वे साढ़े चार करोड़ लोग हैं, वे भी लोग बर्बाद होंगे। देश में जो बाहरी कंपनी आ रही है देश में और जो ठेका पत्रता है, इससे भी पूर्ण रूप से देश को नुकसान हो रहा है। तो जोड़ेंगे इन सबको।
ये मनोहर लाल खट्टर का विधानसभा क्षेत्र है, उनकी जमीन है, उनका टर्फ है अगर अंग्रेजी में कहूँ तो।
हाँ। हाँ, उन्हीं का ही है, हम क्या मना कर रहे हैं।
और क्या बात हुई आपसे, उन्होंने रीच आउट करने की कोशिश की, कुछ बात हुई हो आपसे?
नहीं, बात नहीं, खट्टर साहब से कभी बात नहीं हुई।
खट्टर साहब के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं?
वे आ जाएं भाई, उनका गृह जनपद है, यहाँ पे मेहमान आ रहे हैं उनके सारे, और इनकी देखभाल करें। यहाँ का अगर यहाँ से बाहर के लोग आ रहे हैं तो वो आवे और ये कहें कि मैं मेहमानों को देखना आ रहा हूँ, उनकी ठीक सुविधाएं हो रही नहीं हो रही, तो आना चाहिए उनको। मुख्यमंत्री को उसका क्षेत्र है यहाँ पे।
अब तक का जो रुख सरकार का रहा है उसको देखकर लगता है सरकार बहुत सख्त है, ये बात आप भी कह रहे हैं।
हाँ, सख्त है सरकार।
सरकार किसी चीज पर टस से मस होने को तैयार नहीं है।
हाँ, होने को तैयार नहीं है।
तो आपकी क्या नीति रहेगी, खासकर करनाल में क्या रहेगी? क्योंकि करनाल में जिस तरह से अब तक चीजें बढ़ी हैं, ऐसा लग रहा है जिस तरह से आप डटे हुए हैं कि आप आखिरी लड़ाई लड़ रहे हैं।
आप पता नहीं आखिरी लड़ाई कौन से पक्ष की आखिरी लड़ाई है ये। सरकार को तो मानना पड़ेगा। वे आज मान लो, वे दस दिन में मान लो, वे चार महीने में मान लो।
तो अगर यहाँ बैठना पड़े तो कब तक तैयार हैं बैठने को?
नहीं, यहाँ तो सब लोग रहेंगे, यहाँ पे मोर्चे के लोग हैं हमारे, सब रहेंगे यहाँ।
मतलब यहाँ से उठने का आपका कोई इरादा नहीं है?
नहीं, अभी तो किसी का कोई इरादा नहीं है।
और आगे की कोई बातचीत सरकार से बढ़ने की?
सरकार बात करेगी तो हम बात करेंगे।
बात करने को आप राजी हैं?
हाँ।
सुलह करने को राजी हैं इस मसले पर?
हाँ, सुलह करने को राजी है।
धरने में जुटे किसानों का क्या कहना है वो भी आप सुनिए।
कई गलतियां कर चुके हैं ये। प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लाठी चार्ज पांच बार किया, उसके बाद लाठी चार्ज के बाद कस, मतलब जानबूझ करके कसी का मुद्दा उठवाया, वो गलत साबित हुआ। वहाँ से आकर के सात दिन, फिर सात दिन का टाइम दिया, उसको नहीं संभाला। कल कल पाँच बजे तक मीटिंग की, उसको मतलब लापरवाही में रखा। तीन दिन पहले डीसी साहब ने कॉन्फ्रेंस करके ललकारा, आके दिखाओ करनाल में, उसको ललकार के रखा। सारी नीतियाँ गलत होती चली गई और ये चिंगारी बढ़ती चली गई, ये चिंगारी बढ़ती चली गई।
हम इन चीज़ों का किस, सभी की जिन जिन पे भी लाठीचार्ज हुआ उस चीज़ का विरोध करते हैं। लाठीचार्ज के लिए धारा एक सौ चौवालीस किस लिए होती है भाई? अगर कोई फोर्स पे हमला करे, फोर्स पे फोर्स पे हमला, इनके तो अफसर ही ऑर्डर दे रहे हैं। धारा एक सौ खेतों में जाके नहीं पीटना होता, धारा एक सौ चौवालीस का मतलब खेतों में जा जाके डंडे मारो। आप लोगों ने भी क्लिप देखी है, खेतों में जा जाके इन्होंने डंडे मारे हैं, चार बार लाठी चार्ज किया है। अभी आप तीन कृषि कानून बोल रहे थे हमारे, अब हरियाणा वालों को तो चार कृषि कानूनों के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है।
हाँ, चौथा जमीन अधिग्रहण, मैंने अभी इस पे बारे में विस्तार से चर्चा की,
पहले पहले सेक्शन चार लगती थी, तीन साल में ज़मीन एक्वायर होती थी, बीच में ऑब्जेक्शन आते थे, लोग कोर्ट में जाते थे, और जब इन्होंने दोबारा बना दिया तभी सत्तर परसेंट लोगों की सहमति से एक्वायर करेंगे, वो भी ख़त्म कर दिया।
वो भी खत्म हो।
और आउटस्टेट कोटे में जिनकी ज़मीन जाएगी उनको प्लाट मिलेंगे, जो उजड़ेंगे उनको बसाया जाएगा, सब इन्होंने ख़त्म कर दिया। और अब तो ये एक लाइन में लेंगे, दो महीने के अंदर दूसरे को देंगे। ये तो सबसे ज़्यादा ये हमारे लोग जमींदार लोग समझ नहीं रहे, अभी इनको इस कानून का पता नहीं है। जैसे जैसे लोगों की ज़मीन खुशा करेगी वैसे वैसे लोग चीखे मारेंगे।
कुल मिलाकर किसान अभी पीछे हटने के मूड में नहीं है। अब देखना है कि हरियाणा सरकार सुलह का क्या रास्ता निकालती है। Mukesh Ambani को धमकाने के केस में NIA ने chargesheet दायर की है। आज हम chargesheet की डिटेल्स पर आपसे बात करेंगे। अगर NIA ने जो बातें chargesheet में दर्ज की हैं वो वाकई सही हैं तो ये केस बताता है कि पुलिस के अंदर का अपराध तंत्र कितना मजबूत है। थोड़े से पैसे के लिए या किसी से दुश्मनी निकालने के लिए या प्रमोशन के लिए ये किसी भी हद तक जा सकते हैं। किसी आतंकी की तरह बम का इंतजाम भी कर सकते हैं। कमिश्नर के दफ्तर में बैठकर किसी की हत्या का प्लान रच सकते हैं। खुद को बचाने के लिए किसी निर्दोष को मारकर खुदकुशी का नाम दे सकते हैं। गाड़ियों की फर्जी नंबर प्लेट, फर्जी सिम, सुपारी किलर, सबका इंतजाम पुलिस वालों के पास है। शायद बहुत बार तो ये केस बाहर भी नहीं आते होंगे, क्योंकि यहाँ कातिल ही मुंसिफ होता है। अपराध करने वाले ही जांच करने वाले होते हैं, तो क्या ही किसी को मालूम चलेगा। उद्योगपति अंबानी के केस में मालूम चलता है कि पुलिस वालों का पूरा गिरोह है जो अपराध में या पकड़े जाने से बचने में एक दूसरे के काम आता है। एनकाउंटर स्पेशलिस्ट की हमारे यहाँ महानता गढ़ी जाती है। फिल्मों में उन्हें हीरो की तरह पेश किया जाता है। तमगे और इज्जत की लालसा में ये स्पेशलिस्ट एनकाउंटर्स के नंबर बढ़ाते जाते हैं। तारीफ में अखबारों में रिपोर्ट्स लिखी जाती हैं, लेकिन ऐसे तथाकथित नायकों की हकीकत कितनी घिनौनी हो सकती है। Antilia case में दावा किया जा रहा है बहुत सारी बातों से जो कि NIA ने जांच अपनी chargesheet में दर्ज की हैं। तो केस की chargesheet में क्या लिखा गया है हम उस पर आएंगे, लेकिन पहले आपको एक रिकैप दे लेते हैं कि ये मामला शुरू कहां से हुआ था। 25 फरवरी 2021, इस दिन देश के सबसे अमीर आदमी के बंगले Antilia के बाहर Mumbai में एक स्कॉर्पियो कार खड़ी मिली। इसमें जिलेटिन की 20 छड़ियां मिली, माने विस्फोटक चीजें। एक चिट्ठी भी थी। चिट्ठी में Mukesh Ambani और उनके परिवार को जान से मारने की धमकी थी। शुरू में लगा कि ये किसी आतंकी गुट का काम है, जैश उल हिंद नाम के गुट की तरफ से इसकी जिम्मेदारी भी ली गई। मामले की जांच Mumbai पुलिस ने assistant police inspector Sachin Vaze को दी। वाजे Mumbai क्राइम ब्रांच की क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट के हेड थे, लेकिन जांच करने वाले पर ही सवाल उठने लगे और 10 दिन में ही मामला पूरा पलट गया। जांच करने वाले अधिकारी Sachin Vaze की भूमिका पर संदेह किया जाने लगा। विस्फोटक जिस आदमी की गाड़ी में मिले थे उसकी 5 मार्च को लाश मिली। मनसुख हिरेन उनका नाम था और फिर मार्च के दूसरे हफ्ते में यह मामला NIA यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को सौंप दिया गया। NIA ने Sachin Vaze को मुख्य आरोपी मानकर गिरफ्तार किया। Mumbai पुलिस के कई अधिकारियों, सिपाहियों की भी गिरफ्तारी हुई है। जांच के दौरान भी इस मामलों में सूत्रों के हवाले से छन-छन कर जानकारियां आती रहीं, तो यह तय मान लिया गया था कि केस का मास्टरमाइंड Sachin Vaze हो सकता है। लेकिन वो Mukesh Ambani को क्यों धमकाना चाहता था, अंबानी से क्या फ़ायदा लेना चाहता था, विस्फोटक कहाँ से लाया, मनसुख हिरेन की हत्या क्यों और कैसे की, ऐसे सवालों के जवाब अब तक सार्वजनिक नहीं थे। इनका जवाब मिलता है NIA की chargesheet में। जांच के बाद NIA ने करीब दस हजार पन्नों की chargesheet दायर की है। NIA ने Sachin Vaze को मुख्य आरोपी मानते हुए सत्रह केसेस लगाए हैं उन पर। इसमें मनसुख हिरेन की हत्या, आतंकवादी गतिविधि और यूएपीए के तहत आरोप, सबूतों को नष्ट करना आदि इत्यादि शामिल हैं। किस तरह से पूरा मामला प्लान हुआ था और कैसे अंजाम दिया गया, इसको सिलसिलेवार तरीके से chargesheet में बताया गया है और chargesheet में उन सवालों के जवाब भी मिलते हैं जो आप और हम जानना चाहते हैं। पहला सवाल तो ये कि Sachin Vaze ने ये पूरा खेल रचा ही क्यों? chargesheet के मुताबिक Vaze अमीरों को डराकर पैसा वसूलना चाहता था, साथ ही वो अपनी supercop वाली छवि वापस हासिल करना चाहता है। आप जानते ही हैं कि एक फर्जी एनकाउंटर के केस में आरोपी होने की वजह से Sachin Vaze निलंबित कर दिया गया था। 2020 में ही उसकी दोबारा बहाली हुई थी। तो अंबानी के घर के बाहर विस्फोटक की जांच अपने हाथ में लेकर वो अपनी धाक फिर से जमाना चाहता था, ऐसा दावा chargesheet में किया गया है। अब आते हैं इस मामले की प्लानिंग पर। प्लानिंग पर Vaze ने खूब मेहनत की थी। chargesheet के मुताबिक दक्षिण Mumbai के एक hotel में सौ रातों के लिए कमरा बुक कराया गया। ये रूम किसी सुशांत खेमकर के नाम से फर्जी आईडी पर बुक हुआ था। Vaze ने इस रूम को सेफ हाउस के तौर पर इस्तेमाल किया। उसने पहले से ही प्लान कर रखा था कि अपराध में गाड़ी कौन सी इस्तेमाल करनी है। घटना के एक हफ्ते पहले ही उसने मनसुख हिरेन से गाड़ी चोरी होने की शिकायत थाने में दर्ज करवा दी थी ताकि जांच मनसुख हिरेन तक पहुंचे ही नहीं। chargesheet के मुताबिक 25 फरवरी को Vaze ने खुद ही विस्फोटकों के साथ स्कॉर्पियो को अंबानी के बंगले Antilia के बाहर खड़ा किया। गाड़ी की नंबर प्लेट बदल दी। रिलायंस इंडस्ट्रीज की रेंज रोवर कार के रजिस्ट्रेशन नंबर की एक नकली प्लेट स्कॉर्पियो गाड़ी पर लगा दी। जब Vaze स्कॉर्पियो गाड़ी Antilia के बाहर छोड़ने जा रहा था तो उसके पीछे क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट की गाड़ी भी थी। इसके ड्राइवर को Vaze ने बताया था कि ये पुलिस का कोई सीक्रेट ऑपरेशन है।
ड्राइवर ने सरकारी गवाह बनकर उस रात का पूरा घटनाक्रम NIA को बता दिया है, जो चार्जशीट में दर्ज है। जब गाड़ी पार्क होने के सीसीटीवी वीडियोस आए तो जिज्ञासा ये भी हुई कि वो दोबारा गाड़ी के पास क्यों गया था Sachin Vaze. इसका जवाब चार्जशीट में है। वाजे को लगा कि उसका पुलिस आईडी कार्ड गाड़ी में रह गया है, आई कार्ड से वो पकड़ा जा सकता था। स्कॉर्पियो में आई कार्ड ढूंढने के लिए ही Sachin Vaze वापस आया। विस्फोटकों वाली गाड़ी छोड़ने के बाद वाजे को इसमें आतंकी एंगल लाना था ताकि मामला असली लगे। इसके लिए टेलीग्राम ऐप पर जैश उल हिंद नाम के फर्जी संगठन की तरफ से जिम्मेदारी ली गई। अब यहां Mumbai पुलिस के उस वक्त के कमिश्नर परमबीर सिंह का नाम भी लपेट लिया जाता है। साइबर एक्सपर्ट के जरिए आतंकी संगठन की पहचान पुख्ता करने में परमबीर सिंह का रोल माना गया है। जांच के दौरान एक साइबर एक्सपर्ट ने NIA को बताया कि 9 मार्च को उसने परमबीर सिंह से मुलाकात की थी। मुलाकात क्राइम ब्रांच के अधिकारियों के लिए एक प्रशिक्षण कार्यक्रम के सिलसिले में हुई थी। इस दौरान साइबर एक्सपर्ट ने परमबीर को बताया कि इजराइल दूतावास के बाहर हुए विस्फोट मामले में दिल्ली पुलिस की वो मदद कर रहा था। परमबीर सिंह को यह भी बताया गया कि स्पेशल सेल ने तिहाड़ जेल के एक फोन नंबर पर टेलीग्राम चैनल का पता लगाया था। चार्जशीट के मुताबिक परमबीर सिंह ने साइबर एक्सपर्ट से टेलीग्राम चैनल की रिपोर्ट में जैश उल हिंद का नाम जोड़ने के लिए कहा। इसके लिए उसे 5 लाख रुपए दिए गए थे। अब आते हैं मनसुख हिरेन की हत्या के मामले पर। चार्जशीट में लिखा है कि Sachin Vaze चाहता था कि विस्फोटक रखने और धमकी वाली चिट्ठी की जिम्मेदारी मनसुख हिरेन ले। वाजे ने हिरेन को लालच दिया कि वो उसकी जमानत करवा देगा, जल्दी छुड़वा देगा, लेकिन मनसुख हिरेन माना नहीं। अब वाजे को लगा कि मनसुख सारी बात जानता है तो वो इस केस में कमजोर कड़ी साबित हो जाएगा। अगर स्कॉर्पियो कार के आधार पर जांच हिरेन तक पहुंच जाती तो वो पूरी बात उगल देता। इसलिए वाजे ने प्रदीप शर्मा और बाकी आरोपियों के साथ मिलकर मनसुख हिरेन को खत्म करने का प्लान बनाया और संतोष शेलार नाम के आदमी को पैसों का भरोसा देकर वाजे ने काम किया। वाजे ने हिरेन को अपने दफ्तर बुलाया ताकि उसको मारने वाले चेहरा अच्छे से पहचान ले। सुनील माने नाम के पुलिस अधिकारी को भी इसमें शामिल किया गया। रिटायर्ड पुलिस अधिकारी और एनकाउंटर स्पेशलिस्ट कहे जाने वाले प्रदीप शर्मा की भी वाजे ने मदद ली और सबके साथ मिलकर पूरी प्लानिंग रची गई। मनसुख हिरेन की हत्या कर Sachin Vaze इसे खुदकुशी का रूप देना चाहता था। वाजे ने हिरेन को कहा कि वो लिखित में मीडिया और अधिकारियों को शिकायत दे कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियां उसे परेशान कर रही हैं। वाजे ने अपने दफ्तर में एक वकील को बुलाकर शिकायत का ड्राफ्ट तैयार करवाया था। इस चिट्ठी से यह जताने की कोशिश हुई कि मनसुख हिरेन मानसिक रूप से परेशान चल रहा था। वाजे ने नए सिम और नए फोन भी खरीदे ताकि मनसुख हिरेन को फोन पर बुलाएं तो पीछे कोई सबूत न रहे। 4 मार्च को पुलिस अधिकारी सुनील माने खुद को इंस्पेक्टर तावड़े बताकर नई सिम से मनसुख हिरेन को बुलाता है, उसको सुपारी किलर को सौंपता है। ये लोग गाड़ी में मनसुख हिरेन का गला दबाकर उसकी हत्या कर देते हैं और फिर एक नाले में शव को फेंक देते हैं। मनसुख हिरेन का शव 5 मार्च को मिला था और हत्या करवाने के लिए वाजे 45 लाख रुपए चुकाता है।
तो कुल मिलाकर ये पूरा मामला ऐसा है कि कसूरवारों को बचाने की कोशिश होती है, उनको बचाने के लिए बेकसूरों की कुर्बानी दी जाती है, ऊपर से नीचे तक कई बड़े अधिकारियों की इसमें मिलीभगत होती है, बड़े आराम से सब कुछ सेट कर दिया जाता है। ये मामला भी इतना हाई प्रोफाइल नहीं होता तो शायद पुलिस सब कुछ मैनेज कर ले जाती। हमें पता भी नहीं चलता कि असली कसूरवार कौन था। शायद इस मामले में किसी बेकसूर को आरोपी बनाकर Sachin Vaze भी कोई मेडल ले लेता। सोचिए कितने ऐसे मामले होते होंगे जिनमें असली अपराधी कौन है ये हम कभी नहीं जान पाते। जांच में सब कुछ बदल दिया जाता है। कितने ही निर्दोषों को अदालतों ने बरी किया है पुलिस के तौर तरीकों पर गंभीर टिप्पणियां करते हुए, लेकिन बदलता कुछ नहीं है, सब कुछ वैसे ही चलता रहता है। फिर कोई एनकाउंटर स्पेशलिस्ट पर फिल्म आएगी और हम देखकर ताली बजाने लगते हैं। ये था आज का The Lallantop show. Comment box में लिख के ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा, और अगर आप इसमें कोई गुंजाइश पाते हैं तो ज़रूर हमें लिखिए कमेंट बॉक्स में। आपसे फिर मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए नमस्ते। देखते रहिए The Lallantop.